सारूक खान के डंकीक का पूरी दुनिया में बजता हुआ धिकरा आई और आपको बता दे कोलकाता शहर में सारू खान के कफी फैनस है लेकिन एक ऐसे फैनस है जो जो जब भी सारुखान की मूवी आती है उस वक्त कुछ ना कुछ नया ओफर निकालते हैं मैं बात करता हूं इट एंड जुए के ओनर मुहम्मद तौसीफ का और क्या इस बार डंकी के मूवी में क्या ओफर लाए है आज जाने कोशिच करते हैं मुहम्मद तौसीफ से जब दंकी का मूवी भी आया और आपका ओफर भी आया है क्या बोलना चाहेंगे पहले तो यहीं चीज़ बोलना चाहेंगे सर कि मैं इंडिया का नागरिक हूं और मुझे यहां पर डर नहीं लगता है जी यह आपका लाए है कि कोई भी वन फिप्टी का पर्चेस करने पर कब तक चलेगे यह वाला हम लोगा 23 24 25 डिसमबर तक चलेगा तो आपने इससे पहले भी देखा गया है कि अपने पठान में भी ऑफर दिया जवान में भी दिया सारुखान के कितने बड़े फैन है आप बहुत बड़ा सवाल है तीन मूवी बनी हुई है सबसे टफ सवाल जवान पठान और डंकी अब इनसे पूछेंगे कि सबसे अच्छी मूवी उन्हें कौन सी लेगी है यह पता है जी हमको तो हम उनका फैन है सरा उनका हर फिल्म ही हम उजे अच्छे लेगी है ऐसा को यह मतलब देखे सब अपने कैड़ेगरी में सब अच्छा है जैसे पठा जवान जो भी लेकिन जवान जो था वह बहुत अच्छा मतलब इंडिया के रिलेटेट था क्योंकि वहां पर उन्हों ने यह उन्दिया के नागरिकों की अउंगली का पावर क्या होता है जबुद्म में देखा जाता था देखा जाता था और सिफ रोमांटिक शीनी रहता लेकिन अभी बहुत सारे यूथ है हमारे जो मतलब गुम्राई में जा रहे हैं तो उसलिए मतलब यह मैसेज दिया जा रहा है कि वह लोग भी संबले अपने घर परिवार को देखे और अपने तरक्की करें और अपने देश को तरक्की होते वे देखें आप तो हमेशा देखा में हमारा पीजा भी स्टार्ट हुआ है ऐसे तो मैंने ना जवान देखा है ना पठान देखा है और नहीं डंकी देखा है लेकिन यहां मेरे जो भाई साहब है तो उनसे पूछते कि इस डंकी के मूवी में क्या मेसेज देनी क्योशिश ही ज़रा बताने जी यह इस मूवी म है कि हम लोग इंडिया के इंडिया में हम लोग खुद कमा सकते हैं मेरे ख्याल से मेरा भी यह मानना है क्योंकि मेरी भी मम्मी बोलती थे कि बढ़ो लिको उसके बाद में चल जा बाहर लेकिन ऐसा नहीं होता है यहां पर आप यहीं पर रहेगा तो एक चीज अच्छा है कि कि यहीं पर कमाने के कोशिश करिए और सब को ले के साथ में चलिए क्योंकि कोई पर आते आते में वक्त निकल जाएगा वह चीज आपको फिर मिलेगा नहीं फिर वापस नहीं आएगा जी बिलकुल यहां पर कह रहे हैं कि काफी अच्छा मेसेज देनी कोशिश की गई है ल कि यहां पर बहुत ऐसा के लिए नहीं और और वहां पर कुछ और कर रहा है तो यहीं पर इसके अच्छा है कि यहां पर थोड़ा पैसा मिल रहा है कि दो पैसा बड़ा होता आज की जमाने में लेकिन इसन मेरे ख्याल से मुहमप तौसीफ तो उम्र में हमसे काफी छोटे हैं लेकिन इन्होंने कारोबार को काफी बड़ा कर लिया है करीबन दो ब्रांच आपने खोल लिया मतलब इन प्रोसेस में यह तीसरे भी ब्रांच करने वाले हैं और अलहमदुलिल्ला आपके कितने भाई हैं अकेले होकर इन्होंने दो ब्रांच खोल लिया तीसरे कभी प्लाइनिंग चल दा है तो जो यूथ है और जो सोचते हम कुछ नहीं कर पाएंगे उनको आप क्या मेसेज देना चाहिए यही बताना चाहिए सर उतना करिए इंशाला अच्छा ही होगा जो भी लिखा हुआ अपको लिए अच्छा ही लिखे होंगे त्यात रचेंगे बिल्कुल त्यात रचेंगे वह